कि असलाम अलेकुम पाकिस्तान में आपका होस्ट फुरकान है मुदर आप देख रहे हैं एफके मोटर्स तो वीवर्स आज जो गाड़ी हमारे पास मौजूद आई है ट्योटा क्रोला जी लाइस सिल्वर कलर में है इसलामबाद रिजिस्टर्ड है ये गाड़ी और पंद्रा सारी कंडिशन दिखा तो इसके बाद बात कर लेंगे इस गाड़ी की डिमांड जाता है और आटो डैकुरेशन से इतनी भी पार्ट है उनकी लेटस अपडेट भी जाती है तो अभी तक अगर आपने एफके मोटर्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को बगारा इसका जैन्वन है इसलामबाद का नंबर है इसलामबाद की रिजिस्ट्रेशन है जैन्वन इसमें आपको सारे डॉकुमेंट मिलेंगे और जो ओनर सेल कर रहे हैं उनका अपने नाम जो है यह गाड़ी है इसका बोनट देख लें आप इसके बोनट की कंडिशन दे हुआ है सील बैसील गाड़ी है जो यह साइड है इसके नीचे नीचे दोर्स के नीचे नीचे वली जो जगा है वो ड्यू तो स्क्रैचिस जो है वो शावर होई भी है लेकिन एक्सिदेंट नहीं है गाड़ी ठीक है और यह सके टार्स की करणिशन देख लें स्टॉक रिम इससमें मुझूद है घाड़ी में नहीं है और आपको मैं इसके दोर्स की सील चेक रवा देता हूं इसका राइट साइड का फरंट दोर रहा है जील देख लें आप बिल्कुल एकॉरेट है सील बैसील गाड़ी और इसके पीलर्स की कंडिशन देख लेंग आप आप आपको इसका बैक डॉर दिखा देता हूं बैक डॉर की सील देखने हैं आप पिलर्स देखने हैं यहां से आप और यह इस गाड़ी का ड्राइड साइड का इडियर टायर वीवर टायर्स की कंडिशन इसमें आपको काभी अच्छी मिलने वाली है अब मैं आपको इसका लेट साइड का विव दिखाता हूं इस गाड़ी का लेट साइड का विव यहां पर भी सेम वही सीन है के दर्वाजों से नीचे नीचे जो है वह शावर होई गाड़ी सही है स्क्रैचिस की वज़़ा से और बाकी साड़ी गाड़ी जैन् है सो आपको इसकी में सील दिखा दे तो एक्सिदेंटीन नहीं है सिर्फ स्क्रैचिस की वज़़े से यह गाड़ी पर शावर हुआ गया आपको इसका इंजन भूम भी दिखाऊंगा और इसके इंटियर की कंडिशन भी दिखाऊंगा यहां से आप देख लें इसके पिलर अंदर से जो गाड़ी है वो टोटल जैन्वन है गाड़ी की माइलेज की बाद कर ली जाए तो नवे हजार किलोमेटर यह गाड़ी चली हुई है बैक डूर की सील देखने आप पिलर देख लें आप यहां से और यह के लैप साइड का बैक टाएर आप यह है चारो तायर इसमें आपको सही देखने को मिलेंगे तुर्विवर्स यह की रिर साइड का व्यूर्स आप इसकी कंडिशन देख लें उपर जो है वह ट्रंग पे स्पोईलर लगा वह और इसलामबाद का नंबर है नीचे जो है वह बॉडिकेट्स भी लगी हुई है सही ए बैक साइड से आप इसका गाडीका Romania見て अंदग कें इसके की कंडिशन देख लें यहाँ पे डाट का गाड़ी है ऑप इसके और से भूत की स्किल अब बिल्कुरे नहीं देखनेद की पेहले स्ट कोथ資esten आप श् ο उपमणा लिए मीन बॉल ऐस स्का बेसे क्लीन आप यहां से मेंड़ वो देखना है और बिल्कुल नीट courtyard क्लीन है और यह फ्रंट इसका जो बाहर है यह देख लें आप इसकी टोटल चेक कर लें यहां से पार्ट वगरा देख लें पार्ट से आपको आईडिया हो जाता है कि गाड़ी किस तरह से चली हुई है तो अब मैं आपको इसके इंटिर्यर में ले चलता हूं इसका इंटिर् मिल जाएंगे और यह से इंटिर्यर की एक कंप्लीट लुक है अब इसके इंटिर्यर की कंडिशन चेक कर लें उसके बाद मैं आपको अंदर से इसका इंटियर दिखाता हूं सो वीवर जब मैं गाड़ी के अंदर मुझूद हूँ आप इसके स्टेरिंग वील की कंडिशन देख सकते हैं और इसके मीटर की कंडिशन देख लें एक लाग किलोमेटर यह गाड़ी चली हुई है राइट साइड पर देखें तो यहाँ पर आपको पावर मिरर्स के कंट्रो मिल जाएंगे यहाँ पर आपको फोग लाइट का कंट्रोल मिल जाएगा और ओवराल कंप्लीट जो है वह आप इसकी कंडिशन देख लें इसके इंटिरियर की जो इसमें फीचर वगएर है वो तो आपको बताने की जुरूत नहीं है बेसिक जो आपको पता है जीलाई को हर किसी बंदे को पता है सो मैनुवल ट्रांसमिशन में यह गाड़ी है कंडिशन आप इसकी देख सकते हैं इंटिरियर की जो कंडिशन है वो काफी नीट अंड क्लीन है और बेज ब्लैक का कंबिनेशन है इसमें कलर्स का रूफ की कंडिशन देख लें आप इसकी इसमें Android पैनल आपको मिल जाएगा और इसमें जो बैक कैमरा वो भी इंस्टॉल्ड है और HD बैक कैमरा इसमें इंस्टॉल्ड है उसका काफी अच्छा रिजल्ट है कैमरे का आप यह देख सकते हैं बैक कैमरा सो अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की दिमांड की तो यह थी बाक्स में आपको नंबर मिल जाएगा उस पर कॉंटेक्ट करके आप मजीद डिटेल भी ले सकते हैं और इस गाड़ी की डील भी बना सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें बैल नोडिफिकेशन आइकन क्लिक करके और लाजमिस चलिए अपडेट आपको मिलती रहे अग